बात है। मैंने एक दिन एक पेपर पढ़ा, जैन परिवार है उल्हासनगर में, बॉम्बे में, बावन वर्ष हो गए। कितना? बावन वर्ष हो गए, वो दोनों भाई एक ही थाली में खाना खाते हैं। महाराज मुझे इतना अच्छा लगा कि सुन के भी अच्छा लग गया। बावन सालों से अगर एक भाई पहले आ गया है तो एक भाई दूसरे भाई का इंतजार करता है कि मेरा भैया नहीं आया है और मेरा भाई नहीं आएगा तब तक मैं वहां, ठीक है बाहर चले जाते वो बात अलग हो गई, पर वहां की बात बोल रहा हूं। दूसरे नंबर, अभी चार दिन पहले का वाक्य होता है, आउआ देवड़ी नाम सुना हो तो सुना आपने, जो मारवाड़ जंक्शन से बारह तेरह किलोमीटर दूर है। वहां पे पति और पत्नी दोनों एक साथ में शरीर का त्याग करते हैं। एक घंटे पहले पतिदेव चले जाते हैं और पीछे लक्ष्मी कहती है कि मैं रह के क्या करूंगी, उसने भी अपने शरीर का त्याग कर लिया। दोनों की एक ही जगह चिता जलाई गई, एक चिता में दोनों की लाश को जलाई गई। ये चार दिन पहले की बात है। सीरवी समाज से थे वो महाराज। हाँ, आपने देखा भी होगा, व्हाट्सएप पे आया होगा, हाँ बहुत प्रचार भी हुआ उनका। तो महाराज ये कितनी भक्ति की होगी आपने। महाराज एक जिंदगी में ध्यान रखना, मैं आपको छोटी सी बात बता रहा हूं, नाराज मत होना। आपरी बेटी रो कहणो अगर आपरो जमाई नहीं माने, आपने कितो दोरो लागे हो? ईमानदारी कह दो, बहुत बेकार लगता है ना कि मारी बेटी रो कहणो मारो जमाई माने ही को नहीं। ठीक है, ठेठ नजर पहुंच गई आपके जमाई पे, परंतु मारा बीरा आप ही तो किना जमाई सा हो, आप की तो कहणो मानो आपरी लक्ष्मी रो, वो इनो उत्तर दे दो बस। कोई भी जमाई को गलत बताने से पहले मैं उसको पूछता हूं कि आप रे जमाई सा तो खराब लागे थाने, पण थो थारी लुगाई रो कहणो कि तो मानो, वो कह दो मने तो। कैसा मैं तो नहीं मानू, जणे पछे जमाई सा गलत नहीं, जमाई सा एक्यूरेट एकदम थरो हवायो मिलियो बढ़िया। नंबर एक। नंबर दो, महाराज आप में कौन कौन ऐसे व्यक्ति हैं जो घर पे लक्ष्मी जी की हेल्प करते हैं? जैसे घर में झाड़ू निकालना, बर्तन धोना, सब्जी बनाना, रोटी बनाना, कौन कौन हेल्प करते हो घर पे? अजीब सी बात है महाराज, कोई हेल्प नहीं करते। क्यों? आपके अंदर अहंकार है। आप घर पे नौकरानी लाए कि लक्ष्मी लाए, इसका उत्तर चाहिए मुझे। लक्ष्मी लाए कि नौकरानी लाए, ये बता दो। लक्ष्मी लाए तो घर पे हेल्प करो।
इन्हें जीव है महाराज, ध्यान रखजो। ये घर में आठ गुना ज्यादा काम करती है। कितना? आठ गुना। पर कोई माई का लाल जाके नहीं बोलता कि महाराज आप घणो काम कर लियो, कोई नहीं कहता। अरे काम मत करो घर पे, छोड़ो। आप घर पे जाके एक शब्द तो बोल सकते हो कि लक्ष्मी जी ये तो काम मत ही करो, मारो जीव घणो बळे, वो तो बोल सको, पण ओई नहीं बोले। वो तो जाओ तो इन्हें कहीं कहवे, कहीं करती आखो दिन चूल्हा कने, वाके डांस करती, दूजो कहीं करती। महाराज मैं एक मजाक नहीं कर रहा हूं, आप एक प्रयोग बताता हूं आपको। आप जैसे घर पे झाड़ू निकाल रहे हो, कोई आके बोले सेठ जी आप झाड़ू निकाल रहे हो घर पे, तो उसको जवाब क्या देना है कि भैया ये तुमको घर लग रहा है, मैं इसको घर नहीं मानता, मैं इसको मेरा मंदिर मानता हूं। मैं मंदिर में झाड़ू निकाल सकता हूं, मैं मंदिर में बर्तन धो सकता हूं, मैं मन-, अरे भाई लोग मंदिर में आने वालों के जूते साफ कर लेते हैं, तो हम घर में क्यों काम नहीं करते, ये बताओ मुझे। क्या आपका अहंकार नहीं करने देता? ये अंदर बैठा नहीं करने देता? महाराज करिए, काम कीजिए, आपकी शोभा बढ़ेगी महाराज। अगर ये परिभाषा सीखनी है ना तो आप राजपूतों से सीखो। पता है राजपूत लोग कितना काम करते घर पे, पता है? पता है आपको? पानी लाना, लकड़ी लाना, वो करना, वो करना, कितना घर का काम करते हैं। जबकि वो कौन है? क्षत्रिय। क्षत्रिय होते भी वो क्षत्राणी को एक अहम भाव देते महाराज, आदत, इज्जत देते हैं। और एक मेरी वंदना है महाराज, अगर आपको इनकी, इनकी महिमा पता नहीं है तो मैं बता लेता हूं। एक काम करना, आप घर पे जाते हो, दिन भर कोई भी काम करते हो, घर पे जाते हो, आपके पापा हैं, आपके मम्मी है, आपके भैया, सब कुछ है, बेटा बेटी सब घर पे है, और आपरा लक्ष्मी जी आपने आधा घंटा तक दिखी ही को नहीं। ईमानदारी बोलजो तो कितना हेटा रहो, कितनी देर हेटा रहो? आखिर में पूछो टाबरों ने, कहीं पूछो, ए बेटा थार मम्मी कटे गी रे, मम्मी गुल्फियां बेचने की तुझे कहीं की। ए महाराज आधा घंटा तक आपकी लक्ष्मी आपको दिखी नहीं तो आपको अच्छा नहीं लगा, इसका मतलब क्या है कि वो घर की आत्मा है, ध्यान रखना। और पछे थोने ठा नहीं पड़े, अगर अणोर भावरी ठा नहीं पड़े, अणोर कामरी ठा नहीं पड़े, तो पंद्रह दिन योने पियर भेज दो, पछे थोने ठा पड़ जाई। प्रयोग द्वारा सिद्ध किया जाए कल से, केड़ो मजा आवे थोने। महाराज मैं आपने एक वंदना करूं कि जो जो आदमी अपनी लक्ष्मी की इज्जत कर लेता है वो जिंदगी रे माने कभी दुख नहीं पावे महाराज, कदी दुख नहीं आवे उन घर रे माने, कदी लाइफ में नहीं आ सके महाराज। परंतु कोई करे तो।